किस तरह से किया जा रहा है नियमों का उलंगन और किराना इस्टोर में क्यों नहीं पहुच रहे हैं माल कहां रोग दिया जा रहा है सुनिए हमारी इस खबर में कर्फ्यू के दैरान लोगों को काफी परिशानियों का सामना करना पड़ रहा है ऐसा लग रहा है कि आगे 14 अप्रेल तक की स्थिती इसी तरह बनी रहेगी सरकार द्वारा क्रोना वाइरिस संक्रमन न फैले रोक थाम के लिए कर्फ्यू लगाए गया है जिसका लोग पालन भ तो जाहिर सी बात है कि तकलीफ तो होगी ही राशन सब्जी ये सब हर घर की जरूरत के सामान है मगर दुकानदारों और जनता का भी कहना है कि समय सीमा अनुसार तो दुकान खुल रही है मगर उनके पास बेचने के लिए माल नहीं है ऐसे में अब सवाल उठता है कि दुका नहीं लापार हैं और महगाई आसमान छू रही है पहले हम आपको कौसा के आरपटेल किराना इस्टोर की तस्वीरे दिखाते हैं जहां लोग सुभा पांच बज़े से ही लाइन में राशन लेने के लिए खड़े थे मगर जब आठ बज़े दुकान खुलने का समय आया तो कि दुकान बंद होने की वज़े से राशन इन्हें नहीं मिला सुनिए इन लोगों का क्या कहना है हम लोग 6 बज़े से खड़े लोग दुनिया की पब्री को पागल करें क्या बोलने चाहिए ना पहले नोटिस लगाना चाहिए कि इदर नहीं है इंदर कुपन बाट ना सबको कुपन बाट आदे लोग को सब के दर पागल है क्या हम लोग यहां पर आके गए थे हम लोग को बहुत टैम तक खड़े रहने के बाद में ऐसा बोला गया कि कल आओ कल सामान मिल जाएगा लेकिन फिर आज आने के बाद में भी इत्ती लाइन लगन के बाद में भी आज दुकान उन्होंने नहीं खोले है तो गौर्मेंट ने कुछ ने कुछ इंतिजाम करना चाहिए यहां पर ऐसा एक हम से कम सामान तो आने दो बहुत सरी गाड़ियां जो सामान लेके आ रही है उनको भी रोका जा रहा है तो यह तो गलत हो जाएगा राशन नहीं मिलेगा तो पब्लिक तो उससे मरने से ज़्यादा भूग से मर जाएगी मरी जाएगा इसा बीमारी से नहीं तो भूख से ही मर जाएगा कहां से होगा इंतिजाम तो कुछ ना कुछ दुकान खुलेगी नहीं तो कैसा खरेगी खरीदी की पब्लिक अब बोलते गैदरिंग नहीं करो देट सो दोसो दोसो पब्लिक लाइन में खड़ी है गैदरिंग नहीं हो रही तो यह क्या हो रहा है यह भी चीज है ना गैदरिंग नहीं करने बोल रहे हैं दोसो दोसो पब्लिक लाइन में खड़ा कर रहे हैं अब यहां कोई उपर बिल्डिंग में रहते हैं उन्होंने देखा कि इतनी सारी लाइन लगी थी तो उनके पास नंबर है उसको फोन किये तो उसने बोला कि आज सामान नहीं है आज सामान आएगा तो कल खुलेगा वाशी से आ रहे हैं अब आप आप जो टाइमिंग दे रहे हैं आट से गयारा का दो घंटा तीम घंटा में पंद्रा लाग ग्यारा लाग पब्लिक हैं मुम्रा में कैसे खरीदी की सामान इसी तरह से हम आपको राजिवा कही जा रही थी कि जो इस सरकल में रहेगा उसी को सामान मिलेगा मगर सच्चाई कुछ और ही हैं सारे नियम कारून को ताक पर रखकर यहां लोग खरीदारी करते हुए नजर आए यहां तक कि जो सरकल बनाए गए थे महां बाइक पार्किंग की गई थी ऐसा लगता है कि ज दुकानों पर देखे एक के पीछे एक लाइन लगा कर लोग ख़डे हुए हैं इस तरह से एक के पीछे एक काफी नसदेक में लाइन लगा कर खडे रहना काफी खतरनाक सावित हो सकता है वहीं एक करानाई इस्टोर वाले ने ये भी बताया कि आखिर क्यो नहीं माल उनके दुकानों तक पहुंच रहा है और कहा रोक दिया जाता है सुनिए इस दुकानदार ने क्या कहा है लोगों का ये भी कहना है कि फोल करके लोग करा दिते हैं आपके लिए सामार लेने उनको जो है तो नहीं मिल पाता है अब फोन उठाना भंद कर दिया हम तो दिन से पोनी नहीं उठा रहे किसी तो यह लाइन लगा रहे उन नहीं कोई सामान आप आ रहा है जो आप माल नहीं आ रहा है उसका तो लोग दिक्कत दे उसका कुछ करना चीए कुछ वाजा क्यों नहीं आ रहा है आगे जो सिल्फाटा पे और रहती बंदर पे देरिकेट लगा हो लेकर लगा रहे जो ड्राइवर लोग को माल पर है नहीं आर जिए अधर नहीं आप आ रहा है बाहर से माल दुखाने चानू अले चानू यह अने नहीं आने नहीं आने सब्जी के भाव को लेकर महिलाओं और सब्जी बेचने वालों के बीच कहा सुनी भाव को लेकर खूब हो रही है महिलाओं कह रही है कि सब्जी के दाम बढ़ा कर बेचे जा रहे हैं मगर दुकानदार का कहना है कि उन्हें महें मिल रहा है इसलिए वो महें बेच रहे हैं जबकि आज मार्केट में आलू की काफी कमी देखी गई जो की कोतमीर 5 रुपे में मिलती थी वो कोतमीर आज 20 रुप आज थे इसी तरह से बड़े हुए भाव को लेकर महिलाए और दुकानदारों ने क्या कहा है रोज कमाने वाले का से लाएंगे भाई तीस रुपया पाव मिर्ची है कहा से खाएंगे खाली मिर्ची लेंगे क्या और समन भी तो है टमाटर सब्जी भाजी सब मेंगी है हम लग कहां से खाएंगे कहां से रहेंगे कैसे रहेंगे सोचो कोई कमाई का जरिया नहीं है हम लोग के लिए को हुए साइट बिजनेस नहीं है हम लोगा TOMке मैं वाले हम लोग कि कितना महिमा कि किला रुपस शबूटार ही तो सटब दोllow ज програмme k activities पर बाद करिए बजार में माल नहीं आ रहा है मांगा करके मतलब हम लोग यहां मतलब बेच रहे हैं इसके पहले दो तीन तीन पहले सस्ता था अज मांगा था करके मतलब और ट्पी कि रहा है कलिटी के उपर है इसमें है के बड़ार माल आता है साट पहले बिवर अथो पर आपको आपको अब अबाजा में दो को raging मिलेगा ऑं मिर बीश का पाओभी महाल के उपड़ सब्सक्राइब कर दो अब एक किने सबका नाम खराब होता है अभी कांदे वाले भाव बलाते तो बोलते वाजी वाला अब अब चेक करो आपको मानम हो जाएगा 20 किलो कमाटर अभी भी है अभी भी सब 62 कमाटर बेचते आप यहां खर होके देखो हम दादा लिये दो बुलना आप अब पूच लो सब्कू कि हमारे वासी मार्केट बंदे कल्यान मार्केट में भी दबल भाव कि रहें थे नाशिक से गोबी दद्द सुपय में बड़ बड़ी विग रही ती आज वह गोबी चाली सभा किलो भीग रहे खुलावर दद्द सुपय में अमन्डी पे देखने को नहीं मिल रहे हैं हम लोग को महेंगा बेचेंगे दो तिन पहले बजार सस्ता था तो लोग ने महेंगा करके बेचा चार ने महेंगा बेचा तो आठ जन उसके पीछे बदा में मार्केट में भी जो बेचा रहा है और वासी से नासिक्स मार्केट बंद एक खाली कल्यांड का आज माल आया है अभी 14 अपरेल तक किसी तरह का कर्फियू रहेगा और अभी से ही मार्केट में सामानों के ना पहुचने की बास सामने आ रही है मगर वहीं कुछ लोगों का ये भी कहना है कि तकलीफे तो उठानी ही पड़ीगी अगर इस तरह के खतरनाक बीमारी से बचना है और सरकार के द्वारा दिये गए नियम का पालन हमें करना है और इन नियमों का पालन करके ही हम कुरोना वाइरिस को हरा सकते हैं और जनता सरकार के द्वारा दिये गए निर्देशों का पालन करें तक अमाम खबरों को जानने के लिए देखते रही है प्रहाटेंग्स अगर आप फेस्बुक पर देखते हैं तो हमारे पेज को लाइक करें